हेलो फ्रेंस आप सभी का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है आज हम 5 लкий मीड grace क intra ली है हम अच्छे से मोश कर लिया है कंडुकश कर लेते हैं हमने सारी गज़ओ कंडुकश कर लिया है और हमने जो बड़ा वाला होता है Santo में इससे किया है स्वाद में अंतर आता है पड़े से चोटे से करने में इसलिए हमने बड़े से कड़ना है अब हम एक कढ़ाई में देशी ही डालेंगे दो चम्मच कि अब हम थोड़े से ड्राइफ रूट्स को अच्छे से तल लेते हैं अब हम अपनी गाजर डाल लेते हैं सारी एगवार में नहीं आएगी इसलिए हम आधी आधी रप्ते डालेंगे और गाजर को अच्छे से भूल लेंगे अगर आप से पास बड़ा बरतन है तो आप एगवार में भी डाल सकते हैं अच्छे से भूणना आएं हमें गाजर को बीच बीच में हम इसको चलाते भी रहेंगे नीचे से उपर उपड़ से नीचे करते रहेंगे लगतार जैसी यह बंती जाएगी कम होती चली जाएगी फिर हम और गाजर जो हमारी बच्ची हुई है वो भी हम डाल देंगे हमने सारी गाजर डाल दी है कड़ाई में वह हम बीच में थोड़ा स्पेस बना लेंगे और एक किलो चीनी ली है हमने एक किलो चीनी डाल देंगे हम बीच में स्पेस बना के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पांच किलो गाजर हमें हमने एक किलो चीनी ली है अच्छे से मिक्स कर लेंगे गाजर के हलवे में अभी पानी है जो अच्छे से पूरा मोश्य सूख जाएगा तब हम इसमें मावा डालेंगे उससे पहले हमें नहीं डालना है गाजर भी पानी चोड़ती है और चीनी से भी पानी बन जाता है फुल फ्लेम पे हमें गाजर का हलवा बनाना है फुल फ्लेम में चलाते भी रहना है कि देखी कलर कितना सुंदर आया है मार्केट में दो तरЙके की गाजर आते है एक और लाल आते है जो हलो वाली होती ए वो लाल वाली आपको लानी है उसी से आप बनाएंगी तो बहुत tu अच्छा कलर आता है हमारे हलोगे का पानी को पुछ कोट लीया है थोड़ा वोती बच्छा है आप इसी स्टेश पे फिस म्हावा डाल देंगे हमने पांच किलो गाजर के लिए Allen एकड्वा मावा लिया है मैंने कद्व कसकर क्या है मावे को आप चाहिए तो अब क्रश्च करके डाल सकते हैं पांच किलो गाजर में एक लूमावर ड़न जाता है अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुछ हमने इलाईची को कूट लिया है इलाईची डाल देते हैं यह ड्राइफ फूर्ट जो हमने तले थे वह हैं यह हमने कट कर लिये हैं यह डाल देते हैं अब हम गैस की फ्लेम बंग कर देते हैं हलवा हमारा बिल्कुल तयार है आप इसी तरीके से बनाएं और इंजोई करें थैंक यू फूर बोचिंग